सफर कैसा है यह सफर वनजिलों कि नहीं कोई खबर सफर ओके मैं भुझ पोँच गया और भुझ मैं जो सबसे पहली जिगह मैं एक्स्प्लोर कर रहा हूँ वो है छतेडी चतेडी शब्द जो है वो बनाए छत्री शब्द से क्योंकि यहां पे जो टॉम्स है यह आपको जो दीख रहा है इनकी जो शेप है वो अम्रेला की तरह है जैसे अम्रेला के उपर वाला हिस्सा होता है और यह जो जिगह है यह कच के जो रॉयल लोग थे उनकी कबर है वैसे यह जिगह थी वैसे तो पूरी जिगह खंडर बन चुकी है और 2001 में जो अर्थक्वेक आया था उसने भी यहां पर इस जिगह को खंडर बना दिया क्योंकि उस अर्थक्वेक में यहां पर बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था अभी मैं वह वाली जिगह दिखाता हूं मै आपको जहां पर आशुरे रायने और सलमान खान ने फेरे लिये थे मुवी के अंदर एग्जैक्टली यह वाला फ्रेम था जब सलमान खान ने और एशुरे रायने शादी करी थी आपको स्टेर्स दीख रहे हूंगी मैंने स्क्रीनशॉट जो शेयर किया उसमें और इसके ऊपर खड़ोंके उन्होंने फेरे लिये थे और यह वाला तो सही सला यह उपर का हिस्ता था जो ऊपर लग रहा था जो दोजार एक के अर्थकोयक में टूटके हैं नीचे गिर गया है आपको चारो तरह बहुत सारे मिल जाएंगे जो तूटके नीचे गिर हैं यहां की उपर वाली चीजें थी जो टूट गी थी 2001 वाले अर्थ को एक में यह जो भी नीचे से चीजें पड़ी है इस जिगह पर कोई टिकेट प्राइस नहीं और वीक के साथ दिन ऊपन रहता है और इस जिगह पर ऐसा कुछ खास नहीं है अब यहां पर शूटिंग होई थी और फाइनली मिर को वह वाला फ्रेम मिल गया अभी मैं जा रहा हूं आइना महल वहां पर भी होई थी दिल दे चुके सनम की शूटिंग और एक मुवी की और होई थी वहर किसी ने देखी होगी मुवी तो बस अब चलता है यहां से निकलते हैं ओके आईना महल तो मैं पहुंच गया अब देखते हैं कैमरा अलाओ होता है कि नहीं होता है ओके एंट्री मिली 40 रुपे की टिकेट थी कैमरे के लिए अलग से थी 100 रुपे फोटोग्राफिक के लिए वीडियोग्राफिक के लिए 35 गंटे के लिए मैं फफॉन से ही शूट कर रहा हूं सबको चाओ अंदर हॉल में इंट्री करने के लिए आपको शूज उताने पड़ेंगे यहां पराग महल का वो फेमस हॉल जहां पर लगान मूवी की शूटिंग हुई है यहां पर लगान मूवी का वोवाला सीन शूट हुआ है जहां पर सारे गाउ olarak मिलके आते हैं वह मांडरी में हुई है वह मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में देखाऊंगा यह है क्लॉक टावर और इसमें यहां पर यह दराद है दीख रही है आपको यह अर्थ्वयक की देन है अर्थ्वयक वाया था तभी एक रैक पढ़ा था अब उपर चलते हैं इसमें क्लॉक टावर में बहुत छोटी छोटी स्वीडियों है अब है अब है अब है अब है और यहां से पूरे भुच का नजारा आपको देखने को मिलेगा जैसे आप क्लॉक टावर के उपर आओगे 360 वी मिलता है यह एक साइट से है पराग महल के जैस सामने है आइना महल जो अब एक खंडर बन चुका है यह आप देख रहे हो सामने यह पूरा एरिया खंडर बन चुका है यही है आइना महल पराग महल जाता है उपर से यही सेडिया उपर आने के लिए और नीचे जाने के लिए कभी गुरूप्ट आ जाता है कोई उसमें एक साथ इतने सारे बंदे हो जाते हैं कि दिक्कत आ जाती है गोल गोल भूं के चक्कर आ रहे हैं और चलो पराग में अज़से निकलते हैं अब चलते हैं होटल रूम में वापिस आ गया और अम मस्त फ्रेश होके इस वीडियो को खतम कर रहा हूं है मैं बुझ में जो जो जीगा इस अलेट करीती घूमने के लिए वो मैं सारी घूमचकों जैसा आप देख चुके हो बस मैंने आपको एक जीगे नहीं दिखाई है वो है बंदे मातर मैमोरियल मैं वहाँ पर भी गया था वहाँ पर आपको इंडियन पालियमेंट जो है आपको उसकी रैप्लिका देखने को मिलेगी वहाँ पर आपको आपको इंड 1557 से लेगे 1947 तक जब तक भारत आजाद हुआ आपको आपको यह इंफॉर्मेशन भी मिलेगी और मैंने वीडियो की स्टार्टिंग मैं बोला था कि मैं आज मांटवी भी जाने वाल हूं बट मैंने मेरी जो प्लैनिंग है उसको मैंने थोड़ा री प्लैन किया है और मैं मा वीडियो जो है वह वो बोरिंग नहीं होगी वह एक्साइटिंग होने वाली है तो बस इस वीडियो फिर खटम करते हैं अगर आपको वीडियो अची है तो वीडियो को लाइक करना अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सस्काइब करना मैं मिलूंगा आपसे नेक्स वीडियो में